नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel health tech पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे lyconice Capsules के बारे में। इस Capsule का क्या काम है, इसका डोज, इसके uses, इसके साइड इफ़ेक्ट, फ्रेंड्स पूरी जानकारी देंगे। कृपया वीडियो को पूरी देखें। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो फ्रेंड्स, lyconice Capsules जो कि एनविक बायोटेक फार्मा के द्वारा बनाया जाता है और इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो इसकी मार्केट प्राइस 110 रुपये है। और आइए फ्रेंड्स जान लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें lycopene, multivitamin और multimineral होता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा फूड सप्लीमेंट है। फ्रेंड्स, इस Capsule का उपयोग तो फ्रेंड्स lyconice Capsules का उपयोग मुख्य रूप से शरीर में पोषक तत्वों की कमी, खून की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स, दुबले पतले लोगों के लिए यह Capsule बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, या जिनको भोजन लेने के बाद भी शरीर में भोजन नहीं लगता है उनके लिए यह Capsule बहुत ही फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, इसमें अनेकों प्रकार के vitamin, मिनरल ये सब पाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। तो फ्रेंड्स, lyconice Capsules हमारे शरीर में एनर्जी और vitamin की कमी को पूरा करके शरीर को चुस्त फुर्त और तंदुरुस्त बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए बात कर लेते हैं lyconice Capsules के सेवन विधि के बारे में। तो फ्रेंड्स, lyconice Capsules को एक एडल्ट व्यक्ति दिन में एक बार एक Capsule ले सकते हैं दूध या पानी के साथ। इस Capsule को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेना चाहिए। और आइए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इस Capsule के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस Capsule के जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो किसी किसी को हो सकते हैं, सबको नहीं होते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट इसके जैसे कि जी मचलाना, सर दर्द, पेट में गैस बनना या ओवरडोज से दस्त की भी समस्या हो सकती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, शरीर पे लाल चकत्ते निकलना या शरीर में खुजली होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसी कोई समस्या होती है इस Capsule को लेने के बाद तो इसका सेवन बंद करके अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी lyconice Capsules के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।